Morphology of scorpion telson. Scorpion की जो बॉडी है इसके दो मेजर पार्ट्स हैं, एक इसका पार्ट सेफेलोथोरेक्स है और दूसरा पार्ट इसका एब्डोमेन कहलाता है। सेफेलोथोरेक्स को प्रोसोमा और एब्डोमेन को हम ओपिस्थोसोमा भी कहते हैं। अब अगर हम स्कॉर्पियन के ओपिस्थोसोमा की बात करें तो इसका जो ओपिस्थोसोमा है इसको फर्दर हम दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड करते हैं। जो इसका लास्ट वाला पार्ट है जिसको मेटासोमा कहते हैं, मेटासोमा के एंड के ऊपर जो स्ट्रक्चर है इसको हम टेल्सन कहते हैं। टेल्सन स्कॉर्पियन के अंदर एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है क्योंकि ये वो स्ट्रक्चर है जिसके अंदर वेनम ग्लैंड मौजूद होते हैं। एक पेयर वेनम ग्लैंड का मौजूद होता है, ये वेनम की प्रोडक्शन करता है और उसके बाद एक स्पेशल स्ट्रक्चर जो कि इसी पार्ट के साथ जुड़ा होता है उसके जरिए इस वेनम को प्रे की बॉडी के अंदर इंजेक्ट किया जाता है। अब जो स्कॉर्पियन का जो टेल्सन है इसके स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो इस स्लाइड के अंदर जो स्कॉर्पियन का टेल्सन है उसका स्ट्रक्चर दिखाया गया है। इसका ये जो स्वॉलन पार्ट है इसको हम वेजिकल कहते हैं। ये जो वेजिकल है इसके अंदर वेनम ग्लैंड मौजूद होता है और इसके लास्ट के ऊपर एक कर्व स्ट्रक्चर मौजूद है। ये जो कर्व स्ट्रक्चर है इसको स्टिंगर कहते हैं। ये वो स्ट्रक्चर है जिसकी मदद से स्कॉर्पियन अपना जहर अपने प्रे की बॉडी के अंदर इंजेक्ट करता है। अगर इस स्लाइड के अंदर हम गौर से देखें तो ये जो स्ट्रक्चर है इसके ऊपर बहुत सारे सेंसरी स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं जो कि हेयर लाइक हैं। ये जो सेंसरी स्ट्रक्चर्स हैं ये इनकी हेल्प करते हैं प्रे को डिटेक्ट करने के लिए। तो जो स्कॉर्पियन का टेल्सन है ये जो स्कॉर्पियन की बॉडी का सेकंड पार्ट है जिसको हम ओपिस्थोसोमा कहते हैं, जो लास्ट पार्ट है इसके फाइव सेगमेंट्स होते हैं और इसका जो लास्ट वाला पोर्शन है वो टेल्सन है। इस टेल्सन के अंदर एक पेयर होता है वेनम ग्लैंड का। अब ये जो वेनम ग्लैंड है इसके अंदर जब वेनम की प्रोडक्शन होती है तो स्पेशलाइज्ड डक्ट्स होती हैं। इन डक्ट्स के जरिए जो वेनम है ये स्टिंगर तक पहुंचता है। दरअसल यहां पे इसके अंदर जो वेनम ग्लैंड्स हैं वहां से स्पेशलाइज्ड डक्ट्स निकलती हैं। हर वेनम ग्लैंड की अपनी डक्ट मौजूद होती है और वो इस स्टिंगर तक जो है पहुंचती है। स्टिंगर के बाद जो इसका लास्ट पोर्शन होता है, दोनों जो ग्लैंड्स हैं इनकी जो डक्ट्स हैं उनकी अपनी इंडिपेंडेंट ओपनिंग्स मौजूद होती हैं। जब इनको चार्ज किया जाता है। जब स्कॉर्पियन किसी प्रे के ऊपर अटैक करता है या जब इनको कोई डिस्टर्ब करता है तो इनके अंदर वेनम की प्रोडक्शन स्टार्ट होती है और उसके बाद इनकी बॉडी के अंदर जो वेनम है उसको स्पेशलाइज्ड मसल्स होते हैं जो इस वेनम को प्रे की बॉडी के अंदर इंजेक्ट करने में और उसके बाद वेनम ग्लैंड के अंदर जो वेसिकल पार्ट है वहां से स्टिंगर तक पहुंचाने में मदद करते हैं। तो ये जो स्पेशलाइज्ड मसल्स हैं जिसके अंदर दो इंपॉर्टेंट किस्म के मसल जिनको हम एक्सट्रिंसिक मसल सिस्टम और इंट्रिंसिक मसल सिस्टम कहते हैं, ये स्पेशलाइज्ड मसल जो सिस्टम है ये वेनम को वेनम ग्लैंड से स्टिंगर और फिर स्टिंगर को प्रे की बॉडी के अंदर एंटर करने में हेल्प करते हैं। तो हमने देखा कि जो स्कॉर्पियन का जो टेल्सन है ये एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर है जो कि स्कॉर्पियन जो बॉडी है उसके बिल्कुल एंड के ऊपर, या हम ये कह सकते हैं कि जो स्कॉर्पियन की टेल है उसके बिल्कुल लास्ट के ऊपर एक स्वॉलन स्ट्रक्चर है। उसके बाद इसके जो इंपॉर्टेंट पार्ट है उसके अंदर इसका वेजिकल है जो फूला हुआ होता है और उसके साथ एक कर्व स्ट्रक्चर है जिसको स्टिंगर कहते हैं। अब जो वेजिकल है, वेजिकल के अंदर पेयर ऑफ वेनम ग्लैंड है जो वेनम की प्रोडक्शन करता है और हर वेनम ग्लैंड की डक्ट्स होती हैं, उन डक्ट्स के जरिए वेनम को टेल तक या जो स्टिंगर है, स्टिंगर का जो लास्ट पोर्शन है वहां तक पहुंचाया जाता है। उसके बाद जो टेल्सन है इसके अंदर स्पेशलाइज्ड मसल सिस्टम मौजूद है। उस मसल सिस्टम के जरिए जो वेनम है उसको स्टिंगर और उसके बाद जो स्टिंगर है उसको प्रे की बॉडी के अंदर इंजेक्ट इसी मसल सिस्टम के जरिए किया जाता है।